आप ईहत बिठी विजय दसी खाल्सा. आँउ गुरुजाना सरूर करिये जिए विजय दसी खाल्सा, वाही गुर्जी का खाल्सा वाही गुजिक परे। गुरुख प्यारी साथ सिंगर जी फते वक्षो वाजिकुरुजी का सभी वाही कुछी का शते। इस सड़ा शरीर पांज पूर्टत शरीर है इस छेवी जोत जो सद्गुर्स चे पाद्शान में बक्षी है कुल मिला के इस मिटी दा कडोना एक ऐसा मिटी दा कडोना है जड़ा बद दा कुल्दा है लेकिन ए मिटी दा शरीर जड़ा बद दा कडोना है पर मात्मा दा एक अंश आत्मा जड़ा जोत शरीर दे विच वासा पांदी है फिर ए मिटी दा शरीर दिन दिन वद दा है छोटा जया बच्चा जनम लेंदा है है ते मिटी दा बद दा क्योंकि विच पर मात्मा दा एक अंश आत्मा मजूद है फेरो वद दा होया अपने कड़ बद तक पहुंचदा है ये मिटी दा बद दा है इस विच मिटी दे सारे वकरे वकरे पुर्जे लगे हन जो के सारे ही ठीक हन जोदो कदी दी कोई शरीर छोड़ जनना है बड़ा मन दे विच स्वाल एक पैदा हुंदा है कि इस विचों की मर गया है उस भी यां अक्खां मुरीतियों तो बाद किसे और शरीर दे विच लगाईया जनना अक्खां वेकर लग पेंदिया हन आम रिवाद है अलगल जिदे जिदे जे विच भी आईगी या लजसांस होएगा उदे पिछले पासे दो लेना लिखियों यहां कि अपने शरीर दा कोई आंग दान करना है तो एथे पिछले पासे लिख देओ ते एक टेलिपोन कर देओ अगर एक मिर्तक छक्रीर जो कटके अख़ा बिया उतलिया दूसरे अने दिया अख़ा विच लग के नजरान लग पेंदा है तो इस न मतनब एस मिर्तक छरीर जो अख़ा जे मरिया नहीं सन अख़ा काम नहीं सन मनुक दे फेपडे दूसरे शरीर विच लग के कम कर दे हैं एक आज कल एक आम गल है लीवर ट्रांस्परांट होंदा है एक आम गल है गुर्दे बदली कर दे हैं एक आम गल है सकेन दे टिशू बदली कर दे हैं एक आम गल है ये सारे ही अंग का मान वाले हैं फेर भाई मर्या की है, फेर तस अनु सोचना चाहिए, आपेर एजय की मर गया, अंग दे सारे कामवाले हैं, सारे दूसरे श्रीव इच कम कहां जे हैं, जिसनु मिरतक कह दुता है, उस विचो जड़ा अंग करदे हां, दूसरे श्रीव इच लगांदे हां, कम करदा है, पिर ओर शरीम में क्यों नहीं कर गया है? क्योंकि ओव उख उन पंजपू तक शरीर रय गया है Sat ग्रुल दा हुकम नहीं है परमात्मा दा एक आंश आत्मा उस विए मजूद नहीं है परमात्मा दे मर्जी नहीं कि उन न शरीयर चले बहुत सारे जिसों कर जबानी गला करदे हम क्यांदियां के कैदे हम परमात्मा अंदर ही है यह एक परमात्मा अदास पे अंदर होया तो जितनी साथ संगत बैठी है हर शरीर इसे अगर परमात्मा होए किन्ने को परमात्मा होए नहीं जब एक है जे परमातमा शरीर दे अंदर हो वे तो फिर बहुत सारे हो गई एंज नहीं है परमातमा दा सिरफ एक आंश आत्मा है उस विच समुंदर दे किनारे कड़े हो जाए समुंदर जो एक गलास पाणी दा पाड़ लए किसे अज्ञाने नोब पुछिए इस विच की है पर उसमुंदर नहीं अख़ा सकता। इसे तरह आत्मा नो तुसी परमात्मा नहीं कह सकते। ज़त तक ओ आत्मा परमात्मा देना मेल ना पा जागे। फुरातन थोड़े जे पहले समय दी मिशाल है। असी जड़े वतना नो आये हां जदो व्याशावियां करदे सी ते ऐस सोटे वियां बोतलां एक ड्रम मिच पाके बरख पादेंदे सी नाग, पानी पादेंदे सी ताके जड़ा बोतल दे अंदर पाणी है, सोटा है और ठंडा हो जाए। फुरो अंदर भी बोतल दे पाणी है ते ड्रम विच पेहाँ है, क्योंकि बोतल डुबी होई है ते बोतल दे बार भी पाणी है। भाहत थे अंदर भी पानी है, ते भाहत बार भी मानी है, लेकिन दोना नगो अपकुशं मेlles नहीं हो सकता। जे कोई भीक खोझदे वे टकल णूँँ अंदर जाझे बार था पानी इक हो गया। फेरो उनु रख दे, उकड के टेबल दे, फेरो किसे दे, केंदे जी हुन साथे काबल नहीं दे, इसे तरह जदो आतम पर मातम एको करे, गुर पर साधी कभू न डरे, ते जदो जड़ी आतमा मिली हुन दी है, ओ केंदे हाने उन संसार दे काबल नहीं दे, क्योंकि उस दिया फरक पहलना के वक्रिया गला हो जाली हमठे जड़ी शरी बेविच घेर और होए परमातमा दे दर्शन पांत जड़ी तरीके हम सहः और सीरी गुरु गुलत साभ दे. ऑदर्ची किता है तांके कोई गुर्षिक पलेखा ना खावे किदरे कोई गल्ट फेमी ना लगे गुर्षिक नू फोरण समझावे के परमातमा देनाल मेल किस तरह पाना है और एही जामा है रोज असी बाट कर दे हां पही परापत मानुख दे हुरिया गोविद मिलन की एहो तेरी बरिया एवाई वारी है गोविद नू मिलन दी एही वारी है जड़ी मनुश्या जून मिली है ए गोविद नू मिलन दी वारी पक्षी है परीद जी शेक परीद जी जिवे उना रूसला मिली उना ने सोचया के शैद जंगल विच जाके तपस्या करके परमादमानी प्राप्री हुंदी है काफी वरे जदों तपस्या करके खान पीरदा ख्याल नहीं सिम्रन करी जा रहे हैं ते पंचियां ने गिदां कामां पे इल्ला ने सोचया भी शैद एक कोई उन मिल तक शरीर है ते कान ने कोशिश किती आके चुझ मारण दी ते फरीद जी जा एक सलोक है अपने मुखारविंतों उनने परमाया है काफा करण टडोलेया सगला खायो मास ए दोए नैना मत चुय मुहे पिर देखन की आस बटी वरे तपस्या करण को वाद जंगना दे विच अजेक पिया नू मिलन दी आस है पती नू देखन दी आस है केड़ा पती आत्मा दा पती परमात्मा उनू मिलन दी आस है अजेक कितना अंतर है के साथे सहेक पूरन दस्देहन के पांच साल दा बच्चा भी ग्यान प्रापत कर सकता है ते उन अनू कितने इतने वरे तबस्या करन को बाप जदो सोजी होई ते फेर गुर्मत दा मारर पता लगाता जदो पता लगता है फेर एक चीज गोड़ लिगते हैं क्योंकि सानू हुकम है किर्थ करनी है काल करके किर्थ करके खाना है ते पल्यों कुछ बंड़ना है दे के पला मनाना है काल खाए कि छत्थों दे नानक राप पचाने से कुमाई करनी है किर्थ करनी है फिर उस दे विच्चों कुछ सेवा करनी है फिर रस्ता पता लगेगा ते जे कारवार छोड़के जंगलां भी चला गया ते फिर इसना मतलब है रस्ता पटक गया ते जदो फिर पुछ या के अलगे जी इसी कुछ नाया ते राबनों किस तरह पाना तो खेत दे विच जीरी लगंदे ले सी एज़े चोला थे भुटे ने चोल लगंदे ने पनीरी किसे वोड खेत भी चूंदी है फिर उसनों पानी दे के खेत नूं को करके उस रिजी के भुटा लाया जांदा किना सोखा जवाब था, के अंधे रापदा की पाने, वदरों पुटाने ते तर लाने, जिमे को पनीरियों के चो पुट के अधर लाती है, वदरों माया चो मानननों पुटो, ते सद्गरू दे दर ते लादे उ, रभ नु पाना सोखा कोई ने क्योंकि एक दाथ जली है सजगरुदे दर तो मिलती है संसार्गियां वक्रियां वक्रियां थामा हन पेती क्रोड दिन देवते हन मंदर मिच जाके पंड़र जिनों पुछ ये किस तरह दा संकट है जिमें दा संकट होएगा और टूंड के देवता लियाँ एस देवता लिपूजा कर लो इतने वरत करो इतने नेम करो एकारच सिद्ध हो जाए लेकिन जिस वक्त अखीर दे आके आत्म परमातम दा जिकर करो फिर ओ गीता खोल देगा फिर गीता खोल के क्रिशन जीदा ओ सलोक दस्दे हम ये अरजुन जब ये जीव 84 भरमते भरमते मनुशा दई में आवे है तो चेतन होए है ऐसा चेतन होए है के मेरे विराट सरूप को पहचान लेए है पहचान लेए है तो मुट्ट हो जावे है वरना फिर 84 में चला जावे है और क्रिशन जीदे आत्मक दर्शन करने ए फिर गाल उते आवे इस गाल दास्वार सहब सीरी गुरू गरंट साथ दे सकते हैं बाइबल देविच एक जगा जिकर है के समुदरविया बहुत सारी मच्चिया ने राल के कॉंग्रीगेशन कीती संगत कीती संगत करके एक ने सवाल कीता के मैं बड़ा सुनیا है के पानी तो बगएर मच्ची रह नहीं सकती ते असी मच्चिया ना ते पानी किते हैं इक होर मच्ची ने उटके सुहाग किता, सुने हैं कि पानी मच्ची दा अधार है., मच्ची नूँ पानी तो बार कड़िये ते मर जादिये, परसी पानी धे अंदर कभो जावागे। पाणी ले विज रह दिया हूं या मचिया नूँ आई नहीं पता पाणी किते है जिवे मनुक नूँ नहीं पता कि परमात्मा किते है परमात्मा अंग संग सहाई है हर वकत त्वटे नाल है जदो असी पाठ कर दे हैं ताती वाओ ना लागेई पार ब्रह्म चरनाई चोगिर्द हमारे रामकार दुख लगे न पढ़ाई आईसी चोगिर्द एक रामकार है जिवे मच्ची दे चोगिर्द पाणी है उवे साथे चोगिर्द एक रामकार है परमात्मा दी अकार है उन सिर्फ एन अक्षा तो एक बढ़दा उत्रंदी देर है पता लगे के सरव्यापी परमात्मा है किते ऐसा परमात्मा जिसनों दुनिया खोज़ी फिर्दी है वखरे वखरे तरीकें दे नाल ओ परमात्मा किते हैं को परमात्मा अंग संग होंदे होए सिर्फ मिलेगा जे साथी जिन्दगी दे विच अमल होंगे सिखी गा बाना बहुत जरूरी है कोकि एस संत सिपाई वाला बाना है साथ गुरू ने बक्षिया दे लेकिन एक संत मारग वक्रा बक्षिया दे जड़ा के कुल मनुखता वास्ते है यह जितने गुर्षिक बाने दे विच मौजूद हने थे जड़े सिखी बाने दे विच बीबिया हन गुर्षिक हन यह सारे सेवादार हन सहेव सिरी गुरू ग्रंद साथ दा उपदेश कुल दुनिया लई है कुल जहां दे विच जड़ा मनुख बनके पैदा हुया है उन लई एक कामल मुर्षिद है सेवादारा दा एक पर्ज है हर जुबान दे विच हर तरीके दे नाग एस संदे नूँ एस अवाज नूँ दुनिया दे हर मनुख दे कान विच पादे उसनिया दे दे दू ते जे गुर्सिक ठठेरा दे बिल्या वाकर हो जान समा इजाज़त नहीं पे रिया दास अंदे मिंट वीची खतम करेगा ठठेरा दे कार बिल्या नूँ देखो ते अपने करा दे आस पास देखो जड़ा तो खड़कार होए ते बिल्ली दोड जाएगी लेकिन जड़े टीन दा कम करदे दे हम ठठेरे होंदे हम ट्रंक ते होरो बोस सारी चीजां बनादे हम थोड़े ते होड़ा मारी जाएग ते ते जड़े उनने बिल्ले-पाले हो दे हम, ओ बिल्ले सुटदे पहिए हुझे ऑस खरकार दा होना ते कोई असर नूँ आव सा सजद बक्षिश करो, कि दरे कठेरा दे बिल्या वाला आल ना हुए, कि रोज गुर्बानी सुनिये, और सुनन दे बाद साड़े दे असर ना हुए, आव बक्षिश करो, इतना कुसमा बक्षिश होया सी, इस विच कोई ऐसी गल बोली गई हुए, जिसना किसे दे हिर् हुए है बच्छी की फदे, पाइसाव कानी ते जिनर सेंटी खासा जो को पर बचारा आप जिनर सानियों कर रहे हैं, अस्याँ आपने बहुत वाफ्टन वादी हैं, इनने पाइसाव जिनर आपने पच्चे गो स्कूल पच्चे हैं, पढ़ते हैं, पीक्तों सिख्याई लो आपने बच्चा परदी होएगा, मैं एथे उननों, हर बच्चे विच्छ का जो है, आपने बच्चे करांगे, करणगे, चाहँ करांगे, दापने बच्चे करांगे, हर बच्चे मने करने बच्चे करांगे, करणगे। प्रोट प्रोटान्ट चार्णने से। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो